खाद्य तेल उद्योग एवं व्यापार क्षेत्र के जानकारों का कहना है कि आगामी महीनों के दौरान पाम तेल की कीमतों में तेजी का माहौल कायम रह सकता है। दरअसल बाजार धारणा अत्यंत तेजी की है, जिससे पाम तेल का भाव अन्य खाद्य तेलों के सापेक्ष गैर प्रतिस्पर्धी हो सकता है। पिछली बार जब इंडोनेशिया में बी पैंतीस कार्यक्रम लागू हुआ था, तब पाम तेल बाजार को सामान्य स्थिति में लौटने में करीब सात महीने का समय लग गया था। ध्यान देने की बात है कि इंडोनेशिया एवं मलेशिया जैसे शीर्ष निर्यातक देशों में अभी पाम तेल के उच्च उत्पादन का सीजन चल रहा है, जो नवंबर 2024 तक बरकरार रहेगा और यदि ऐसे समय में ऊंचे दाम के कारण निर्यात प्रभावित हुआ तो दोनों देशों में पाम तेल का बकाया अधिशेष स्टॉक बढ़ सकता है। जानकारों का कहना है कि पाम तेल बाजार में उतार चढ़ाव पर नजर रखना आवश्यक होगा। भारत में इस पर सीमा शुल्क बढ़ाया गया है। इसके फलस्वरूप वहां आयात पर कुछ असर पड़ता है या नहीं, यह देखना जरूरी है। दरअसल नवंबर के प्रथम पखवाड़े तक भारत में त्योहारी सीजन समाप्त हो जाएगा और फिर जाड़े का माहौल शुरू हो जाएगा। जानकारों के अनुसार जनवरी से मार्च 2025 की तिमाही में पाम तेल बाजार में नए सिरे से तेजी मजबूती का माहौल आरंभ हो सकता है, क्योंकि इस अवधि में चीन में ल्यूनर नव वर्ष का त्यौहार होगा और मुस्लिम देशों में रमजान पर्व के लिए पाम तेल की मांग बढ़ेगी। Bureau report, Market Times TV.